करीब पैंतीस साल पहले chernobyl Ukraine, जो तब soviet रशिया का पार्ट था, के पास दुनिया का सबसे बड़ा nuclear accident ने अपने हजारों रेजिडेंट्स को साइट से रातों रात भागने के लिए मजबूर किया था। लोकल्स ने सब कुछ पीछे छोड़ दिया और कुछ को अपने पालतू जानवरों को भी छोड़ना पड़ा। अब रिसेंट रिसर्च में इन पालतू जानवरों के डिसेंडेंट्स यानी वंशजों पर फोकस किया जा रहा है कि रेडियो एक्टिव एनवायरनमेंट ने इन्हें कैसे बदल दिया। और ये रिसर्च ये भी पता लगाने की कोशिश करेगा कि सबसे खराब एनवायरनमेंट में से एक में सर्वाइव एंड ब्रीड करना कैसा है। लेकिन उससे पहले chernobyl nuclear accident के बारे में जान लेते हैं, आखिर क्या है इसके पीछे की story.
There has been a nuclear accident in the Soviet Union, and the Soviets have admitted that it happened.
To a chain reaction of explosions powerful enough to blow off the steel and concrete. This, it's estimated the disaster cost some two hundred thirty-five billion dollars in damages. It contaminated almost one quarter of agricultural.
पच्चीस और छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को हिस्ट्री का सबसे खराब nuclear accident अब नॉर्दर्न यूक्रेन में तब सामने आई जब एक nuclear power plant के एक रिएक्टर में एक्सप्लोजन हुआ और वो जल गया। ये इंसिडेंट कोल्ड वॉर और nuclear पावर की हिस्ट्री दोनों में एक हिस्टोरिकल मोमेंट थे। तीस से भी ज्यादा सालों के बाद साइंटिस्ट्स का अनुमान है कि फॉर्मर प्लांट के आसपास का जोन बीस हजार सालों तक रहने लायक नहीं होगा। ये डिजास्टर फॉर्मर यू एस एस आर में chernobyl सिटी के पास हुआ था, जिसने वर्ल्ड वॉर टू के बाद nuclear power plant में काफी ज्यादा इन्वेस्ट किया था। उन्नीस सौ सतहत्तर में शुरू होकर soviet साइंटिस्ट्स ने पावर प्लांट में फोर आर बी एम के nuclear रिएक्टर इंस्टॉल किया, जो अब बेलारूस के साथ यूक्रेन बॉर्डर के साउथ में लोकेटेड है। पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को V I Lenin nuclear power station के फोर्थ रिएक्टर में मेंटेनेंस रूटीन शेड्यूल किया गया था और वर्कर्स ने डाउन टाइम का यूज ये टेस्ट करने के लिए प्लान बनाया कि प्लांट के पावर को खोने पर रिएक्टर को अभी भी ठंडा किया जा सकता है या नहीं। टेस्ट के दौरान वर्कर्स ने सेफ्टी प्रोटोकॉल्स का उल्लंघन किया और जिससे प्लांट के अंदर पावर की सप्लाई बढ़ गई। रिएक्टर को पूरी तरह से बंद करने के बावजूद एक और पावर सप्लाई ने अंदर एक्सप्लोजन किया और ये दूसरी चेन रिएक्शन का कारण बना। फाइनली nuclear कोर खुद ही एक्सपोज होता है और एटमॉस्फेयर में रेडियो एक्टिव मटेरियल फैल जाता है। फायर फाइटर्स ने प्लांट में आग को बुझाने की कोशिश की एंड इवेंचुअली हेलीकॉप्टर ने आग को रोकने और कंटेमिनेशन को फैलने से रोकने के लिए रेत और अदर मटेरियल से डंप कर दिया। एक्सप्लोजन में दो लोगों की मौत, वर्कर्स और फायर फाइटर्स के हॉस्पिटलाइज होने के बावजूद छत्तीस घंटे बीत जाने के बाद भी शहर को खाली नहीं किया गया था, जिसमें पास का सिटी प्रिप्यात भी शामिल था और इसे उन्नीस सौ सत्तर में प्लांट में जो वर्कर्स काम करते थे उन्हें रखने के लिए बनाया गया था। उस समय nuclear accident को पब्लिश करना एक पॉलिटिकल रिस्क माना जाता था, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी और रेडिएशन तब तक स्वीडन तक फैल चुका था, जहां एक दूसरे nuclear प्लांट के ऑफिशियल्स ने यू एस एस आर में क्या हो रहा था इसके बारे में पूछना शुरू कर दिया था। पहले किसी भी एक्सीडेंट के मना करने के बाद soviet union ने फाइनली अट्ठाईस अप्रैल को एक ब्रीफ अनाउंसमेंट की जिसमें इस एक्सीडेंट को एक्सप्लेन किया गया था। जल्द ही दुनिया को यह एहसास हुआ कि ये एक हिस्टोरिक इवेंट है। chernobyl के एक सौ नब्बे मैट्रिक टन यूरेनियम का तीस परसेंट तक अब एटमॉस्फेयर में था।
और इवेंचुअली soviet union ने तीन लाख पैंतीस हजार लोगों को निकाला और रिएक्टर के चारों ओर उन्नीस माइल चौड़ा एक्सक्लूजन जोन स्टैब्लिश किया गया। इस एक्सीडेंट के शुरुआत में कम से कम अट्ठाईस लोगों की मौत हो गई, जबकि सौ से ज्यादा इंजर्ड हो गए। एटॉमिक रेडिएशन के इफेक्ट्स पर यूनाइटेड नेशन साइंटिफिक कमेटी ने बताया है कि इंसिडेंट से रेडिएशन के संपर्क में आने के बाद छह हज़ार से ज्यादा चिल्ड्रन एंड एडोलसेंट्स ने थायराइड कैंसर डेवलप किया। इंटरनेशनल रिसर्चर्स ने प्रेडिक्ट किया कि ultimately high levels of radiation के संपर्क में आने वाले लगभग चार हजार लोग रेडिएशन से रिलेटेड कैंसर के शिकार हो सकते हैं, जबकि लोअर लेवल्स ऑफ रेडिएशन के संपर्क में आने वाले लगभग पांच हजार लोगों को भी ऐसा ही नुकसान हो सकता है। फिर भी एक्सीडेंट का पूरा रिजल्ट मेंटल हेल्थ और यहाँ तक कि बाद की जनरेशंस पर भी इसका इम्पैक्ट रह सकता है। रिएक्टर के अवशेष अब दो हज़ार सोलह के एंड में स्टेब्लिश एक बड़े से स्टील कंटेनमेंट स्ट्रक्चर के अंदर है और कंटेमिनेशन को रोकने की कोशिश जारी है और सफाई कम से कम ट्वेंटी सिक्सटी फाइव तक चलने की उम्मीद है। आसपास के जंगल और जंगली जानवरों पर डिजास्टर का इम्पैक्ट भी एक्टिव रिसर्च का एरिया बना हुआ है। एक्सीडेंट के तुरंत बाद लगभग फोर स्क्वायर माइल्स के एरिया को रेड फॉरेस्ट के रूप में जाना जाने लगा, क्योंकि काफी सारे ट्रीज रेडिश ब्राउन कलर के हो गए और हाई लेवल्स ऑफ रेडिएशन को एब्जॉर्ब करने के बाद मर गए। आज एक्सक्लूजन जोन काफी ज्यादा शांत है, फिर भी लाइफ एग्जिस्ट कर रही है और काफी सारे ट्रीज फिर से उग गए हैं। chernobyl disaster का अदर रिजल्ट यू एस एस आर पर हुआ। इसने economically and politically U S S R के अंत को तेज कर दिया और एक ग्लोबल एंटी nuclear मूवमेंट को बढ़ावा दिया। इस डिजास्टर से करीब दो सौ पैंतीस बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। बेलारूस ने एक्सीडेंट से अपने टेरिटरी का तेईस परसेंट खो दिया और अपने एग्रीकल्चर लैंड का लगभग पांचवा हिस्सा खो दिया। नाइनटीन नाइंटी वन में बेलारूस ने chernobyl से निपटने के लिए अपने बजट का बाईस परसेंट खर्च किया। आज chernobyl उन टूरिस्ट्स को अट्रैक्ट करता है जो इसके इतिहास और इसके खतरे से चिंतित हैं। chernobyl disaster के बाद रसिया कभी भी अपनी टेक्निक से आगे नहीं बढ़ा। रसिया में अभी भी ग्यारह ऑपरेशनल आर बी एम के रिएक्टर्स मौजूद हैं। आज सबसे कंटेमिनेटेड एरिया के आसपास अठारह माइल रेडियस एक्सक्लूजन जोन इंसान की टेक्नोलॉजिकल फोली का एक मौजोलियम है। इसकी बर्बादी soviet union के फेल्ड यूटोपियन आइडियल्स का सिंबल बन गया है। रिसर्च जो अभी चल रहा है जवाब दे सकता है कि ह्यूमंस के लिए रेडियो एक्टिव एनवायरनमेंट में रहना और ग्रो होना कैसा हो सकता है। साइंस एडवांसेस जर्नल में तीन मार्च को पब्लिश्ड एक रिसर्च में तीन सौ दो आवारा कुत्तों के जेनेटिक मेकअप को देखा गया, जिसे chernobyl के फ्री रोमिंग डॉग्स पॉपुलेशन कहा गया। उन्होंने पावर प्लांट के अंदर रहने वाले डॉग्स और पंद्रह से पैंतालीस किलोमीटर दूर रहने वाले डॉग्स के जेनेटिक स्ट्रक्चर को कंपेयर किया। साइंटिस्ट्स ने पाया कि लगभग तीस किलोमीटर एक्सक्लूजन जोन के अंदर रहने वाले डॉग्स एपिसेंटर से दूर रहने वालों से जेनेटिकली अलग थे। chernobyl एक्सक्लूजन जोन वो प्लेस है जहां रेडियो एक्टिव कंटेमिनेशन सबसे ज्यादा है और पब्लिक एक्सेस रिस्ट्रिक्टेड है और हैबिटेशन अलाउड नहीं है। Geneticist Ellen Ostrander studies author में से एक है। इन्होंने कहा कि डॉग्स ने गोल्डन अपॉर्चुनिटी ये आंसर देने के लिए दिया है कि आप पंद्रह जनरेशंस के लिए इस तरह के हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में कैसे सर्वाइव करते हैं। रिसर्च में पाया गया कि कंटेमिनेशन साइट के पास रहने वाले डॉग्स जेनेटिकली दूर रहने वाले और दुनिया भर के डॉग्स से अलग है। हालांकि ये अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि ये जो चेंज है ये रेडिएशन की वजह से है या नहीं। रिसर्च में अभी तक ये पता लगाना बाकी है कि chernobyl के डॉग्स के डी एन ए में क्या चेंजेस आए और ये क्या मायने रखता है। रिसर्चर्स ने chernobyl डॉग्स के डी एन ए की कंपैरिजन ईस्टर्न यूरोपियन के आवारा कुत्तों से भी की। उन्होंने पाया कि chernobyl के डॉग्स न्यू कमर्स नहीं है और दशकों से अदर डॉग्स पॉपुलेशन से अलग है। जब इमरजेंसी वर्कर्स ने एक्सीडेंट के तुरंत बाद कई कुत्तों को मार डाला तो ये इस चिंता के कारण था कि कुत्ते माइग्रेट करेंगे और कंटेमिनेशन को फैलाएंगे। ऑस्ट्रेंडर ने यह भी कहा कि वो डॉग्स के डी एन ए सैंपल्स में ज्यादा बदलाव देखने की उम्मीद नहीं कर रहे थे, ये देखते हुए कि वो पैंतीस साल से ज्यादा समय तक आपस में जुड़े हुए हैं। लेकिन रिसर्चर्स अपने डी एन ए और यहाँ तक कि परिवारों के साथ रेडिएशन के high, low and medium levels of areas में रहने वालों कुत्तों की पहचान करने में सक्षम थे। जब डॉग्स ज्यादातर पालतू जानवरों को डिजास्टर साइट पर पीछे छोड़ दिया गया था तो रेडिएशन के कारण कई सारे डॉग्स मर गए और बाकी बचे हुए को कंटेमिनेशन को फैलने से रोकने के लिए इमरजेंसी वर्कर्स के द्वारा मार दिया गया था। लेकिन कुछ बच निकलने में कामयाब रहे और वो हाईली कंटेमिनेटेड जोन्स में रहने में कामयाब रहे और यहाँ तक कि उन्होंने अपने जनरेशंस को भी आगे बढ़ाया। जंगली भेड़ियों के कारण भी इन डॉग्स को कंटेमिनेटेड जोन्स में रहने के लिए मजबूर होना पड़ा। यूक्रेन में आज chernobyl साइट एक कंप्लीट गोस्ट टाउन है और अभी तक यहाँ के अपार्टमेंट और हाउसेस जमे हुए हैं। साइट पर लगभग पैंतीस सौ वर्कर्स का कब्जा है और कुत्तों ने फूड्स के लिए वर्कर्स पर भरोसा किया है। एक्सक्लूजन जोन में लगभग नौ सौ कुत्ते रहते हैं और कुछ chernobyl शहर में भी रहते हैं। यूक्रेन रशिया वॉर के बावजूद chernobyl में रिसर्च जारी है। Fellow author of study Tim Musho जो कुत्तों के ब्लड सैंपल्स को कलेक्ट करने के लिए काफी बार साइट पर गए हैं, इनका कहना है कि पिछले अक्टूबर में उनकी यात्रा के दौरान उन्हें यूक्रेन में वॉर जैसी सिचुएशन का सामना नहीं करना पड़ा था।